अखिलेश ने अपने तरकष्टे एक और सियासी तीर निकाल कर बिज़पी पर चला दिया अखिलेश ने बिज़पी से जातिय जनगर्ना कराने की मांग करते हुए कहा कि जैसे ही उनकी सतरकार बनेगी वो जातिय जनगर्ना कराएंगे जातिय जनगर्ना कोई आज नहीं मांग हो रही है इसकी अंग्रेजों ने किसी जमाने में 1931 में ये समझा था कि जाती जंगरना हो और समिधान के अधिकार तभी मिल सकते हर जाती ब्राद्री को जब जातीयों की गिंती पता हो समाजवादियों का हमेशा ये मानना रहा और मुझे ये जनाब फूल की खेती करके एक एकड में एक साल के 30 लाख तक कमा रहे हैं आपको भी ये करना है तो फ्रीडम आपको अब भी डाउनलोड कीजिए याद है जी पिछले चुनाओं में समाजवादी पार्टी नों मैंने कई मौकों पर ये कहा कि समाजवादी सरकार मनेगी तो तीन महीने में जाती जणना कर दी जाएगी बीजेपी लोग सबचनाव को लेकर यूपी में मेशन 80 में जुटी है और इसके लिए माइक्रो प्लानिंग बना कर हर वोटर तक पहुँचने की तयारी कर रही है लेकिन अखिलेश यादफ ने बीजेपी के मेशन 80 को लेकर बड़ा बयान दिया है उन्होंने कहा कि निजी करण की रहा पर चल रही बीजेपी यूपी की सभी लोग सभा की 80 सीटे हार सकती है बीजेपी इस बार हो सकता है 80 सीटे हार जाए जो ये कहती हो पार्टी कि हम बर्सों बर्सों रहेंगे याद कीजिए यही कहते थे ना कि 50 सार राज करेंगे और वो लोग 400 दिन की बात कर रहे थे और आज तो दो दिन चले गए 398 उनके राष्टिया देश को कम सकम दो मेडिकल कॉलेज देखने जाने चीए जो उन्होंने खुद शिलानिस की हैं अगर वो दो मेडिकल कॉलेज चले जाएंगे तो अपने आप कह देंगे कि उत्तवजेश में कितनी लोग सवाज जीतेंगे वो अखिलेश यादव ने बीज़ेपी के सामने एक बाफर वही मुद्दा छेडा जिस पर वो अकसर बश्टी नजर आती है अखिलेश की जातिय जनगर्णा की मांग पर बीज़ेपी की ओर से इस बार भी कुछ ऐसा ही बयान देखनी को मिला लोग सब चुनाव को लेकर बीज़ेपी अपनी रड़नीती पर काम कर रही है आखिलेश यादव समेथ पूरा वेपक्ष बीज़ेपी के खिलाफ जातिय जनगर्णा का सियासी चक्रवियू रश्नी में लगा है दरसल यूपी की सियासत में ओबीसी बोटर नरनायक भूमिका में है मंडल कमिशन के बाद से यूपी की सियासत ओबीसी और दलितों की एर्द गिर्द घूमती रही है इसके लावा 25 फीसिदी अनुसूचित जाती और करीब 18 फीसिदी मुस्लिम आबादी के सहरे सूबे की सत्ता तै होती है यही वज़े है कि विपक्षी दलों की नजर ओबीसी और दलित बोट बैंक पर है और वो समय समय पर जातिय जनगर्णा की मांग करती रही है लेकिन यह मुद्धा बीज़े के लिए गले की हड़ी से कम नहीं है इसलिए वो अकसर इस मुद्धे पर चुपी साधने में ही भलाई समझती है क्योंकि बीज़े के सामने मुश्किल यह है कि अगर जातिय जनगर्णा की खिलाफ जाएगी तो सत्ता की सीड़ी कहे ज़ाने वाले OBC और दलित वोटर के नराज होने का डर है तो वहीं जातिय जनगर्णा के समर्थन में जाने पर उसका सवर्ण को वोट बैंक उसे छिटक सकता है जातिय जनगर्णा को लेकर सपाक के राश्ची अध्रष अखलेश यादो ने आज अपना बयान जारी किया है पिछले कई दिनों से उत्तरपदेश में जातिय जनगर्णा को लेकर लगातार राजनीतिक बयान बाजी केज हो चुकी है ऐसे में माना जा रहा है कि लोग सबाद चुनाओं से पहले जाति जनगर्णा उत्तरपदेश का एक बड़ा चलंत मुद्दा हो सकती है विशारलोगवशी, जी मीडिया, लकनव ये जनाब फूल की खेती करके एक एकड में एक साल के 30 लाख तक कमा रहे हैं आपको भी ये करना है तो फ्रीडम आपको अब भी डाउनलोड कीजिए